તો Bank Loan લેવામાં હવે તમારે કોઈ હિડન ચાર્જિસને લઈને ચિંતા કરવાની જરૂર નથી. રિઝર્વ બેંકની તમામ બેંકો માટે ખાસ જાહેરાત કરવામાં આવી છે અને જેને પહેલી ઓક્ટોબરથી લાગુ કરવામાં આવશે. તો શું છે આ મહત્વની જાહેરાત, તેની વિગતો આપવા માટે સંવાદદાતા લક્ષ્મણ રોય આપણી સાથે જોડાઈ ગયા છે. लक्ष्मण जी, रिजर्व बैंक के आदेश में क्या कहा गया है और इससे कंज्यूमर को किस तरह से फायदा होगा?
दरअसल अक्सर ऐसी शिकायतें देखने को मिलती है कि होम लोन लिया लेकिन इंश्योरेंस चार्जेस के बारे में बैंक ने हमें नहीं बताया, दूसरे चार्जेस के बारे में बैंक ने हमें नहीं बताया, बगैर पूछे ब्याज दरें बढ़ा दी, बगैर पूछे ईएमआई के अवधि को बढ़ा दी। तो इस तरह की उलझनों और शिकायतों को दूर करने के लिए रिजर्व बैंक ने कड़ा फैसला लिया है। अब सभी बैंकों को, NBFC को जो लोन देते हैं उनको सख्त शब्दों में आदेश दिया है कि 1 अक्टूबर से आपको सारा कुछ साफ सुथरे तरीके से बताना पड़ेगा। यानी 1 अक्टूबर से एक नया फरमान जारी होगा जिसके तहत जो लोग कर्ज लेते हैं बैंकों से, चाहे एमएसएमई कर्ज ले रहे हों या फिर रिटेलर कर्ज ले रहे हों, यानी हम आपको होम लोन लेते हैं दूसरा कर्ज लेते हैं, तो बैंक को एक पूरा चिट्ठा देना होगा कि इसमें ईएमआई के ब्याज के अलावा और कौन-कौन से चार्जेस हैं जो इसमें शामिल होंगे। इसके लिए की फैक्ट स्टेटमेंट यानी केएफएस देना होगा। केएफएस का पूरा मॉडल रिजर्व बैंक ने अपनी तरफ से जारी किया है, जिसमें लोन से जुड़ी हुई सभी जानकारी देनी पड़ेगी। लोन में ईएमआई कितना जाएगा, ब्याज कितना लगेगा, उसके फी क्या होंगे, उसके इंश्योरेंस चार्जेस क्या होंगे, उसके लीगल चार्जेस क्या होंगे, ये सब कुछ आपको बताना पड़ेगा। और इस आधार पर आपको ये भी बताना पड़ेगा कर्ज लेने वालों को या फिर कहें ग्राहक को एनुअल परसेंटेज रेट क्या होगा आपके कर्ज का, यानी एपीआर क्या होगा। अभी तक क्या होता है, आप सिर्फ ईएमआई जानते हैं, ब्याज दर जानते हैं, कितना ब्याज पड़ेगा, इंटरेस्ट रेट क्या होगा, लेकिन बाकी चार्जेस कई बार नजरअंदाज कर जाते हैं, बाद में पता चलता है। तो उन सारे चार्जेस को जोड़ करके बैंक को बताना होगा कि आपका एनुअल परसेंटेज रेट क्या होने जा रहा है आपके पूरे इस कर्ज का। हर साल कॉस्ट ऑफ क्रेडिट कितना रहने वाला है यह भी आपको बताना पड़ेगा, यानी जो हम आपको कर्ज दे रहे हैं बैंक बताएगा कि उसका कितना खर्चा होगा, वो बैंक ग्राहकों को बताएगा। ये बिल्कुल जरूरी कर दिया गया है। इसके लिए इन सब के अलावा रिकवरी एजेंट को लेकर आपके पास यानी बैंक के पास क्या प्रावधान है, उसकी क्या शर्तें हैं, उसकी गाइडलाइंस क्या है, पॉलिसी क्या है, ये भी ग्राहकों को बताना जरूरी किया जाएगा। और ये सब इसलिए किया जा रहा है ताकि कर्ज देने और कर्ज लेने वालों के बीच में एक पारदर्शिता बनाई जा सके। और ये सारा आदेश जो है रिजर्व बैंक ने जारी कर दिया है और 1 अक्टूबर से लागू होगा और इसमें पूरा फॉर्मेट दे दिया है रिजर्व बैंक ने ताकि कोई लेफ्ट राइट की गुंजाइश ना बचे। तो मुझे लगता है कि कंज्यूमर के लिए एक बड़ी राहत की खबर है।
जी लक्ष्मण।